फरवरी में आपकी एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगी हंड्रेड वन परसेंट। नमस्कार प्यारे बच्चों, सभी का स्वागत है BSC PRO CLASSES में। और प्यारे बच्चों, काफ़ी दिनों बाद आप सभी के लिए वीडियो मैं बना रहा हूँ और इस वीडियो में बहुत सारे बच्चों के सवाल हैं, क्योंकि अब जैसे जैसे एग्ज़ाम पास में आएगी ना, बच्चों के सवाल बढ़ते जाएँगे। आज का सवाल ये है कि हमारी जो एग्ज़ाम है, कॉलेज एग्ज़ाम, वो फरवरी के एंड में स्टार्ट होगी, मार्च में होगी, अप्रैल में होगी, कब होगी? क्या हमारी एग्ज़ाम फरवरी में भी हो सकती है क्या? क्योंकि बहुत सारे बच्चे मेरे पास कॉल करते हैं कि सर इस बार तो एग्ज़ाम जो फॉर्म है वो जल्दी भरवाए जा रहे हैं, एग्जामिनेशन फॉर्म भी आपके चल रहे हैं अभी, जिसने नहीं भरे हों भर सकते हो फटाफट, ठीक है। लेकिन हम बात करते हैं कि हमारी जो एग्ज़ाम होगी वो कब होगी, तो यहाँ पे थोड़ा डिस्कस करते हैं। देखो प्यारे बच्चों, बात ऐसी है कि अभी आपका जो राजस्थान यूनिवर्सिटी की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, तो राजस्थान यूनिवर्सिटी में अभी जो फॉर्म है वो तो चल रहे हैं, तो आप अगर नहीं भरे हो तो भर देना उनको भी। लेकिन बात करते हैं एग्जामिनेशन की, जो आपकी एग्जाम होने वाली है वो कब होगी, मतलब 2023 के अंदर, ठीक है, फरवरी में होगी या फिर मार्च में होगी या फिर आप अप्रैल में होगी या फिर आप कह सकते हो मई में भी एग्जाम हो सकती है क्या हमारी। और मैं बात कर रहा हूं BSc first year, second year, third year की एग्जाम के लिए, ठीक है। और डेली आपके लिए ऐसी वीडियोस मैं अभी अपलोड करता रहूंगा ताकि आपको थोड़ा इन्फॉर्मेशन मिलता रहे या फिर आप कह सकते हो कि जानकारी आपको मिलती रहे। प्यारे बच्चों, कुल मिला के बात यह है कि आपकी जो एग्ज़ाम है ना, बात करें फरवरी की, तो आपको पता है आज तक हमारी एग्ज़ाम फरवरी में नहीं हुई, लेकिन आपको पता है जो आपके प्रैक्टिकल एग्ज़ाम है, प्रैक्टिकल एग्ज़ाम, तो भैया वो भी तो एक एग्ज़ाम ही होती है ना, तो इसका मतलब है फरवरी में आपकी एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगी हंड्रेड वन परसेंट फरवरी के अंदर। तो मैंने कहा कि फरवरी में अगर आपकी एग्जाम स्टार्ट हो जाएगी तो सोच लो आपके पास अब टाइम कितना बचा है, क्योंकि प्रैक्टिकल एग्जाम के लिए भी आपको तैयारी करनी पड़ती है। अगर फरवरी में आपकी स्टार्ट हो गई, एंड फरवरी के अंदर, फिर मार्च में आपके रिटर्न एग्जाम हो जाएंगे, फिर उसके बाद में अप्रैल या फिर अप्रैल एंड तक आपके ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन इनकी पॉसिबिलिटी क्या है कि अपनी एग्ज़ाम जो है वो फरवरी में स्टार्ट हो जाएगी, तो मैं पॉसिबिलिटी की बात करूं तो इसकी पॉसिबिलिटी है थर्टी से फोर्टी परसेंट। मार्च में एग्ज़ाम स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है लगभग फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट। और मेरे अकॉर्डिंग अगर मैं बात करूँ जिस हिसाब से थोड़ा सिलेबस को लेकर भी, तो मेरी अकॉर्डिंग ये मान के चलो कि एग्ज़ाम जो स्टार्ट होगी ना, वो मार्च के अंदर ही होगी और मार्च एंड महीने में, मतलब 15 से 20 मार्च के समथिंग में बीएससी पार्ट थर्ड की एग्ज़ाम 100% चालू हो जाएगी। अब आपको मैं डराने वाली बात कर रहा हूँ, क्योंकि बच्चों ने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा। मुझे पता है लगभग 80% बच्चे जो बीएससी में हैं अभी, उन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा है। और बच्चे कह रहे हैं सर आप तो डरा रहे हो। अरे भैया डराने वाली बात नहीं है, ये रियल फैक्ट बात है। अब अगर आप नहीं जगे ना तो फिर हमेशा के लिए सो जाओगे, फिर बीएससी थर्ड ईयर में आपको दोबारा एग्जाम देनी पड़ेगी, आपकी साल खराब हो जाएगी, आपके पैसे खराब होंगे, आपके टाइम भी खराब आपका होगा। तो बीएससी पार्ट थर्ड, अब सुनो मेरी बात, आपके पास में दिसंबर का टाइम है, नवंबर तो कंप्लीट गया, दिसंबर प्लस में जनवरी और प्लस में फरवरी, ये तीन महीने हैं और इन्हीं के अंदर आपको अपने प्रैक्टिकल फाइल बनानी है, कहाँ पे जाना है, क्या करना है। फरवरी का महीना तो पूरा प्रैक्टिकल फाइल में निकल जाता है आपका। तो सोचो जन दिसंबर और जनवरी केवल दो महीने आपके पास बचे हैं, कंप्लीट हंड्रेड परसेंट आपका सिलेबस आएगा। सोचो हंड्रेड परसेंट सिलेबस में आप किस प्रकार से तैयारी कर पाओगे, किस प्रकार आपको मेहनत करनी पड़ेगी। तो आप सोच लो कि इस बार हंड्रेड परसेंट सिलेबस, पाँच यूनिट आपकी आने वाली हैं फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ के अंदर, तो आपकी तैयारी क्या होने वाली, क्योंकि जो बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं पहले से और अपने साथ पढ़ रहे हैं और क्लास ज्वाइन कर रखी है, उनको तो दिक्कत नहीं है, उनका फिर भी सिलेबस कवर हो रहा है, वो तो पढ़ तो रहे हैं कम से कम। लेकिन जो सो रहे हैं ना अभी, वो ये मान के चलो कि अब इतने ज़्यादा टेंशन में आने वाले हैं, जैसे दिसंबर आएगा, जैसे ही दिसंबर आएगा वैसे ही वो प्रेशर में आ जाएंगे। प्रेशर में आना ज़रूरी नहीं है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर अभी भी प्रेशर में नहीं आए ना तो समझ लो फिर आपका काम तमाम है। यार मैथ में पाँच पाँच, फिजिक्स में चार, ठीक है, केमिस्ट्री में पाँच पाँच यूनिट तैयार करना नामुमकिन लग रहा है भैया। आप दो महीने के अंदर क्या क्या करोगे आप? जो आप कर रहे हो ना एसएससी, जीडी, फीडी जो भी तैयारी कर रहे हो, बंद कर दो अब। और मेरे हिसाब से तो प्रॉपर तरीके से बीएससी की तरफ देख लो, नहीं तो फिर वही बात है, वो जीडी फीडी रखी रह जाएगी, बिना ग्रेजुएशन के कोई काम नहीं आएगा भैया वो। ठीक है ना, डिसीजन ले लिया है पढ़ने का तो पढ़ लो उनको, अब छोड़ दो। लेकिन अब दिसंबर जनवरी कंप्लीट, अभी बच्चे क्या सोच रहे हैं, अरे गुरुजी अभी तो दिसंबर ही तो आया है, जनवरी है, फरवरी है, अभी तो खूब टाइम है हमारे एग्जाम के लिए। भैया वो लॉकडाउन वाला सीन था, लॉकडाउन में आपने क्या है, एक एक दो दो महीने, एक एक महीने पढ़ के बच्चों ने सेवेंटी फाइव, मेरी सेवेंटी है, एट्टी मेरी है, क्या बोलेगा तो बीएससी में एट्टी परसेंट बनाई है मैंने। अरे भैया वो आधी आधी यूनिट पढ़ के, एक एक यूनिट पढ़ के तो आप आराम से बना सकते हो ना, इस साल बनाना। मैं क्या कह रहा हूँ, इस साल नाइन्टी परसेंट बच्चे फेल होंगे, इसकी गारंटी अपनी है लो, ये मैंने बता दिया आपको पहले ही। अब नाइन्टी में आप हो, अभी तो आप नाइन्टी में ही हो, लेकिन नाइन्टी से टेन परसेंट में निकल के आ जाओ तो पास हो सकते हो, नहीं तो 90 परसेंट बच्चे फेल होंगे, चाहे बीएससी फ़र्स्ट ईयर हो, चाहे सेकेंड ईयर हो, चाहे थर्ड ईयर हो। फैक्ट है ये। और देख लेना ना आप, क्योंकि बच्चों में आदत क्या पड़ी हुई है, फिफ्टी परसेंट सिलेबस की, आधा पढ़ना है, टाइम भी आपको कम मिल रहा है, सब कुछ। अब यहाँ पे पता चलेगा आपको ओरिजिनल बीएससी जो है ना, वो अब आपको देखने को मिलेगी। देख लेना आप अपने हिसाब से। मेरा काम ये था कि आपकी जो एग्जामिनेशन का जो डेट है वो कंफर्म मैं आपको बता दूँ कि आपकी एग्जाम कब होगी। कई बच्चे क्या सोच रहे हैं कि हमारा सिलेबस फिफ्टी परसेंट होगा और मतलब मई में, मार्च में, मार्च के बाद अप्रैल में एग्जाम होगी। बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, एग्जाम मार्च में होंगी, हंड्रेड परसेंट सिलेबस आएगा। अब आप देख लीजिए तैयारी कैसे करनी है। और जिस भी बच्चे को physics, chemistry, math, BSc first year, second year, third year अगर कोर्सेज परचेज करने हैं तो अपने एप्लीकेशन पर अवेलेबल हैं। एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन दे रखा है। डेमो क्लासेज यूट्यूब पे चल रही हैं, नए पेपर मैंने स्टार्ट करे हैं। पढ़ाई में अगर अभी नहीं जुटोगे तो फिर कोई आपके पास कोई नहीं बचाएगा आपको, कोई नहीं बोलेगा कि हाँ भाई ऐसा कर ले, ऐसा कर ले, क्योंकि करना तो आपको ही है। एग्जाम में तो आप ही जाओगे ना, एग्जाम दे के आपको आनी पड़ेगी। तो अभी जग जाओ। जो साथी देख रहे हैं, जो जग चुके हैं पहले, वो अपना काम करेंगे भैया, उनको बताएँगे कि थोड़ा जगने का टाइम आ गया है और अब पढ़ाई चालू नहीं करोगे तो फिर आपका गेम ओवर हो जाएगा, फिर बाद में दोबारा पछताओगे एग्ज़ाम टाइम में, फिर फिर बच्चों के पास कॉल आएँगे कि हमको पाँच हज़ार दे दो, दस हज़ार दे दो, हम हमको पास करवा देंगे, वो करवा देंगे। तो वो वाला सीन नहीं बने ना, इससे बढ़िया तो अभी पढ़ लो, टाइम है आपके पास। अब जो सुधरेगा वो ठीक है, नहीं सुधरे तो जय श्री श्याम। तो आज की वीडियो में इतना ही, और नेक्स्ट वीडियोस आपके लिए आती रहेंगी, तो नई नई इन्फॉर्मेशन आपके लिए, गाइडेंस वीडियोस, कैसे पढ़ना है, क्या करना है, सब कुछ अब आपकी इस वीडियो पे मतलब चैनल पे आने वाला है। ठीक है, आज के वीडियो में इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय, धन्यवाद।